आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Question में हमसे कहा गया कि एक टिपिकल फ्लावर में चार डिफरेंट काइंड के वर्ल्स होते हैं और ये जिस स्ट्रक्चर से अपने स्टॉक या पेडिसल पे अरेंज होते हैं उसे हम क्या कहते हैं। सबसे पहले हम देख लें फ्लावर क्या होता है। हमें पता है कि हमारे जो हायर प्लांट्स होते हैं इसमें हमारे एंजियोस्पर्म्स आ जाते हैं, इन्हें हम अपने फ्लावरिंग प्लांट्स भी कहते हैं और इनके पास जो रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर होता है वही फ्लावर होता है। तो हम कह सकते हैं कि एंजियोस्पर्म्स का ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन का यूनिट होता है। शूट की मॉडिफिकेशन से ये बनता है और इसमें मेनली चार वर्ल्स होते हैं जो होते हैं हमारे कैलिक्स, करोला, एंड्रोशियम और गाइनोशियम। इसमें से हमारे जो कैलिक्स और करोला हैं इनको हम एक्सेसरी वर्ल कह सकते हैं क्योंकि ये रिप्रोडक्शन में इन्वॉल्व नहीं होते, जबकि हमारे एंड्रोशियम और गाइनोशियम रिप्रोडक्शन के वर्ल हैं। अगर इन चारों वर्ल्स की हम बात करें, कैलिक्स आउटर मोस्ट वर्ल होता है फ्लावर का और इसमें सेपल नाम के यूनिट्स होते हैं। जो सेपल्स होते हैं वो ग्रीन रिलीफ लाइक स्ट्रक्चर होते हैं जो प्लांट को इसकी बड कंडीशन में प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं। तो कैलिक्स का मेनली काम होता है प्रोटेक्शन का। इसके बाद करोला आ जाता है। करोला पेटल्स का वर्ल होता है। पेटल्स जनरली ब्राइटली कलर्ड होते हैं ताकि वो पॉलिनेशन के लिए इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट कर सके। और कई फ्लावर्स में हम देखते हैं कि जो कैलिक्स और करोला हैं वो अलग-अलग नहीं होते, तो जब ये दोनों आपस में फ्यूज्ड होते हैं तो हम इसे एक पेरियांथ का नाम देते हैं। लिली इसका एग्जाम्पल है हमारे पास। इसके बाद जो हमारे एंड्रोशियम और गाइनोशियम आ जाते हैं, एंड्रोशियम स्टेमन्स का वर्ल होता है, स्टेमन मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है फ्लावर का, और गाइनोशियम में हमें पिस्टिल या कार्पल मिलते हैं जो फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट होते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि जो स्टॉक या पेडिसल होता है उसके एंड पे ये किस तरह से, किस स्ट्रक्चर से अरेंज्ड होते हैं। अब जो फ्लावर का स्टॉक होता है उसे हम पेडिसल नाम देते हैं, यानी जिससे ये अपनी फ्लोरल एक्सेस से अटैच रहता है। और इसी पेडिसल का जो स्वोलन पार्ट होता है, एक स्वोलन एंड होता है, उसको हम थैलेमस या रिसेप्टिकल कह सकते हैं। और इसी थैलेमस या रिसेप्टिकल के ऊपर जो फ्लावर के चारों वर्ल्स हैं वो सक्सेसिवली अरेंज रहते हैं। तो यहाँ पर पेडिसल के स्वोलन एंड के लिए जिसके ऊपर वर्ल्स अरेंज्ड हैं हम थैलेमस और रिसेप्टिकल ये दोनों वर्ड्स यूज कर सकते हैं। इसीलिए करेक्ट आंसर हम अपना मार्क करेंगे option D, both B and C.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।